Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा केबल knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस design को बनाने के लिए जो Fande चाहिए होंगे वो नाइन के मल्टीपल से होंगे, यानी कि नौ के मल्टीपल से होंगे। नौ Fande, नौ Fande, नौ Fande, नौ Fande, इसी तरह से एंड तक नौ नौ Fande रखते हुए जाना है और दो Fande एज स्टिच के लिए एक्स्ट्रा रखेंगे। और ये जो design है टोटल आठ रो का ही design है। तो चलिए फ्रेंड बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर नौ के मल्टीपल से अट्ठारह Fande लिए हैं, प्लस दो Fande एज स्टिच के लिए लिए हैं, और तो टोटल ये बीस Fande हो गए। तो नीचे से मैंने बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड। एज स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। अब दो बार दो Fande राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर से दो Fande इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे से एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे। तीन Fande सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा उल्टा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए, फिर एक फंदा सीधा बुना, स्लिप किया, एक फंदा सीधा बुना, स्लिप किया। ये हमने दो बार रिपीट किया, वन टू, तीन Fande सीधे, दो तीन, एक फंदा उल्टा। ये हमारा नौ फंदों का पैटर्न है। देखिए दो चार छः आठ नौ। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो एक बार फिर से देखिए, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो Fande दो बार राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, twist to left, back loop से एक फंदा आगे लाएंगे, फ्रंट लूप से एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर से दो फंदे राइट टू लेफ़्ट ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा बैक लूप से आगे, आगे वाला एक फंदा पीछे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे। तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा उल्टा। ये देखिए ऐसे छोड़कर यहाँ तक हमने दो पैटर्न कंप्लीट कर लिए हैं। लास्ट में हमारे पास ए स्टिच है, इसको सीधा बना लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो चुकी है, दूसरी रॉ रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे हर बार वैसे ही बना लेंगे। एक फंदा सीधा, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, एक फंदा सीधा। फिर से एक फंदा सीधा, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, एक फंदा सीधा, ए स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। तो देखिए दूसरी रॉ कंप्लीट हो चुकी है, तीसरी रॉ है और सीधी साइड है। ए स्टिच स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे। अब एक फंदा सीधा, फिर से दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे दो बार, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बनाया, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे दो बार राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए, वन टू, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, दो बार दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट कर लेंगे, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो चुकी है। चौथी रो है रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बना लेंगे। एक फंदा सीधा, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, एक फंदा सीधा, फिर से एक फंदा सीधा, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, एक फंदा सीधा, ए स्टिच सीधा बुन लेंगे। पांचवी रो है और सीधी साइड है, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे दो बार राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे से एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, फिर से दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, पीछे का एक फंदा आगे, आगे वाला एक फंदा पीछे, एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदे सीधे, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए और एक सीधा बुना, एक स्लिप किया, वन टू, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे दो बार राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, फिर से दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो चुकी है। छठी रो है रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बना लेंगे। एक फंदा सीधा, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, फिर से एक फंदा सीधा, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, एक फंदा सीधा स्टिच सीधा बुन लेंगे। सातवीं रो है और सीधी साइड है। स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो बार दो Fande राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, फिर से दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बनाया, तीन फंदे सीधे बुने, दो बार दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए, फिर एक उल्टा बनाया, एक सीधा, वन टू, एक फंदा उल्टा। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो बार दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, पीछे का एक फंदा आगे, आगे वाला एक फंदा पीछे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, फिर से दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट कर लेंगे, एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा, स्टिच सीधा बना लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो चुकी है। आठवीं रो रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बना लेंगे। एक फंदा सीधा, सात फंदे उल्टे, एक, दो, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, एक फंदा सीधा, फिर से एक फंदा सीधा, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, एक फंदा सीधा, स्टिच सीधा बुन लेंगे। तो देखिए एट रो कंप्लीट हो चुकी है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो एक बार देखिए, first row right side, S stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे दो बार, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे। अब एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, फिर से दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट कर लेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा उल्टा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, फिर से दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा उल्टा, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तो देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू एट रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न्स के साथ। Till then bye bye friend.